दूसरा सवाल है साइनस इन्फेक्शन का ट्रीटमेंट कैसे करें। कई लोगों को क्या होता है कि सात से आठ साल हो गए हैं और साइनस इन्फेक्शन से वो परेशान हैं, काफ़ी लंबा टाइम हो चुका है जिससे वो साइनस इन्फेक्शन से परेशान हैं। तो अब इसका जवाब क्या है कि अगर आप साइनस इन्फेक्शन से बहुत लंबे टाइम से परेशान हैं तो ये chronic sinusitis का लक्षण है, यानी कि आपको chronic sinusitis है। Chronic sinusitis क्या होता है कि जब आपको बहुत लंबे टाइम से ये हो रहा है साइनस की प्रॉब्लम, तो ये तीन वजह से हो सकती है। पहली चीज़ तो नेसल पॉलिप्स। नेसल पॉलिप्स क्या होते हैं कि नाक में ट्यूमर्स या गठाने टाइप की हो जाती है, उससे क्या होता है जो साइनसेज हैं वो ब्लॉक हो जाते हैं और उससे भी प्रॉब्लम चालू हो जाती है। दूसरी चीज़ क्या है, नेसल सेप्टम का डेविएशन होना, यानी कि जो नाक का जो कार्टिलेज है इसका डेविएशन होना, यानी कि एक साइड पे आ जाना, एक साइड पे ये आ जाता है, उसकी वजह से भी क्या होता है एक साइड का नाक है ना हमेशा ब्लॉक होता है, तो ये भी एक प्रॉब्लम है। तीसरी और इम्पॉर्टेंट प्रॉब्लम क्या है कि लोगों को एलर्जीज़ होती हैं। अब वो एलर्जीज़ ऐसी होती हैं कि बार बार उनको एलर्जी होती है, बार बार स्वेलिंग आती है और ये साइनसेस ब्लॉक हो जाते हैं। तो अब क्या सॉल्यूशन है? अगर ये दो केसेस आपके साथ हैं कि आपको नेसल पॉलिप हो रहा है या फिर आपको डेविएटेड नेसल सेप्टम है, तो इसका ट्रीटमेंट एक ईएनटी स्पेशलिस्ट को आप दिखा लें जो कि सर्जरी में एक्सपीरियंसड हो। उससे क्या, क्योंकि ये जो ये प्रॉब्लम है इसका सर्जिकल ट्रीटमेंट ही पॉसिबल है अगर सक्सेसफुल कर सकते हैं, क्योंकि मेडिसिन से आप किसी ट्यूमर को नहीं मिटा पाएंगे, किसी आप नेसल सेप्टम को सीधा नहीं कर सकते, तो उसके लिए एक सर्जिकल एक फिजिकल ट्रीटमेंट की बहुत ज़रूरत है। और अगर एलर्जी का केस आता है तो एलर्जी का केस का सिर्फ एक ही ट्रीटमेंट है कि आपको एलर्जी का जो एलर्जन है उसको अपने पास आने तक रोकना है। यानी कि अगर आप एलर्जी का ट्रीटमेंट परमानेंट रूप से करना चाहते हैं तो उसका एक ही मात्र सॉल्यूशन है कि आपको जो एलर्जन है उसको टालना होगा। तो इसके लिए क्या करें, एक एलर्जिक टेस्टिंग के लिए आप जाएं। एलर्जी टेस्टिंग से आपको पता चल जाएगा कि किस वजह से आपको एलर्जी के सिम्टम्स आते हैं, किस वजह से एलर्जी होती है। तो वो एलर्जी की जब आपको एलर्जन पता चलेगा उसको अवॉइड करके ही आप एलर्जी को रोक पाएंगे, क्योंकि एलर्जी की आप कितनी गोली दवाइयाँ खा लें, कुछ भी कर लें, वो सिर्फ सिम्टम्स को रिलीफ देती हैं, वो उसका permanent solution नहीं है।